हेलो एवरिबन आज हम करेंगे आपका लेक्चर नमबर फाइफ एलेक्ट्रिक फिल्ड ड्यू टू चार्ज डिस्टिबूशन इससे पहले हमने लेक्चर फॉर्थ में क्या किया था electric field due to a point charge ओके और electric field intensity due to a point अब आपको last lecture में क्या result मिला था E equal K Q upon R square E इसमें क्या थी electric field equal K क्या था constant और Q क्या था आपका charge और R square क्या था distance ओके और यह सब valid था only point charge के लिए छोटे से charge के लिए means electric field आपको निकालने होती थी किसी point पे बट वो charge कैसा था point charge चोटा सा charge और उसमें अगर आपका charge अगर आपका charge positive है तो electric field किस direction में बनेगी away from charge charge से दूर जाएगी और अगर आपका charge है negative तो आपकी electric field होगी towards the charge charge की तरफ यह हमने last lecture में last lecture में complete किया था अब आपके पास क्या है electric field due to charge distribution की आपका charge क्या है distribute किया हुआ है एक road के उपर यहाँ पे क्या था जो पहले lecture था उसमें क्या था point charge था चोटा सा charge और यहाँ पे क्या है एक road लिए है हमने और road लिए है road के उपर क्या है charge distribute है for example एक Q charge है इस road के उपर distribute किया uniformly distribute किया इस road की length क्या है L अब इसका charge गया है positive तो इसकी direction कैसी रहेगी आपकी away from charge means इस side इस side आएगी इसकी direction अब यहाँ पे आपको क्या need है यहाँ पे point charge का formula तो valid नहीं होगा क्योंकि वो था एक छोटा charge और यहाँ पे charge क्या है distribute है तो इसको point charge बनाने के लिए आपने क्या किया road को इस road को यहाँ पे एक element को cut किया इस road के किसी भी element को cut किया सबसे पहले देखिए आपको आपने road ली उसके उपर Q charge distribute किया इस point पे electric field निकालनी है आपको ठीक है इस point पे electric field निकालनी है इस road में से आपने क्या किया कहीं से भी एक element कट किया यहाँ से एक element कट किया एक छोटा सा element कट किया और इस road की इस point से distance क्या है A अब जो आपने element कट किया है उस element की इस point से distance क्या है x अब आपने एक छोटा सा element cut किया है तो वो element cut किया है तो small के लिए आपने इसके उपर charge क्या हो जाएगा dq small के लिए d यूज गरते हो न आप dq और अगर complete length इसकी x है small length क्या हो जाएगी dx बहुत simple है small length dx small charge dq इस पूरी road पे था q charge small है तो dq और क्या है आपके complete length क्या है l इस road की complete length क्या है l और इस road की point से क्या है a अब ये क्या ये जो element आपने cut किया है ये कैसा behave करेगा आपके point charge के जैसा क्योंकि dq क्या है small charge है आपका अब ये small charge हुआ तो आपका point charge का formula क्या हो जाएगा valid हो जाएगा यहाँ पे अब वो formula क्या था आपका अब इसकी वज़े से जो electric field बनेगी छोटा सा charge है छोटा सा छोटी इसकी length है तो इसकी electric field भी क्या बनेगी छोटी सी de बनेगी तो यहाँ पे de का formula क्या था E का formula यहाँ पे D E क्या है D E equal K क्या है constant D क्या है अपका charge और X क्या है अपका distance अब E net अगर निकालनी है आपको means electric field net निकालनी है आपको तो net निकालने के लिए आपको अभी तो हमने एक point cut किया यहाँ से एक element cut किया इस road में से फिर हम क्या करेंगे यहाँ से start होंगे यहाँ पे cut कियेंगे यहाँ पे cut करेंगे यहाँ पे cut करेंगे यहाँ पे cut करेंगे और end तक cut करेंगे और सब की direction इस side रहेगी क्या charge गया है आपका positive positive charge है तो सब की direction क्या होगी away from charge तो आपको क्या करना है element को cut cut करना है और सबको add गरना और addition के लिए आप क्या करते हो integration अब DE की क्या करने है DE net निकालने के लिए means electric filter net निकालने के लिए आपको integrate करना है DE अब आपने क्या किया DE को integration क्या और DE equal क्या है limit limit put करने है आपको because limit क्या है limit यहां से यहां का distance यहां से start करोगे तो क्या distance है A A से start है और L length इसकी last में क्या है L तो A plus L तो इसकी limit क्या रहेगी A से लेके A plus L और formula के according K DQ upon X square K क्या था constant DQ क्या है small charge और X square क्या है इसकी length sorry distance X square क्या है इसका distance तो यहां पर आप क्या करोगे X square आपका change होता रहेगा अभी यहां पर element यहां था तो X अलग था X की value change हुई फिर यहां X की value अलग मिलेगी यहां पर अलग मिलेगी यहां पर अलग मिलेगी end पर अलग मिलेगी आपकी और वो कहां से start है आपकी a से लेके a प्लस l तक तो limit क्या थी electric field net निकालने के लिए e net equal k limit क्या है a से लेके a प्लस l k बहर आ जाएगा because k क्या है आपका constant और dq और upon x square यह आपके पास बचेगा अब आपको integrate करना है तो यहाँ पे dx की need है आपको अब dx के लिए आपने क्या किया एक term introduce की जिसका नाम क्या है linear charge density वो क्या होती है lambda lambda का मतलब क्या होता है charge per unit length ठीक है न कि unit length पे कितना charge है charge per unit length lambda equal charge per unit length और यहाँ पे charge आपको क्या है छोटा सा charge dq तो dq रखोगे और length क्या है छोटी सी length dx तो length क्या रखोगे dx ओके यहाँ पे multiply करोगे lambda की dx से equal है dq ओके अब यहाँ पे क्या मिल गई आपको dq की value मिल गी lambda dx यहाँ पे क्या करोगे आप put करोगे value किसमें इसमें dq के place पे क्या रख दोगे lambda dx ओके e net electric field net निकालने के लिए क्या करोगे आप equal क्या है k constant बाहर आजाएगा lambda dx upon x square और a limit क्या है a से लेके a plus l अब यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे lambda भी आपका constant है तो यह भी बाहर आएगा आपका तो limit क्या बचिए आपके पास a से लेके a plus l और यहाँ पे क्या बचा आपके पास 1 upon में x square dx इसको integration करोगे आप इसकी integration बहुत simple है इसकी x की power को उपर ले कर जाओगे वो क्या हो जाएगी आपकी inverse आजाएगी minus में हो जाएगी power और integration करोगे इसमें एक plus करोगे और as it is आप इसको निचे लिखोगे minus 2 plus 1 इसको solve करोगे इसकी limit क्या है a plus l और a यह क्या है इसकी limit आपको put करने है एक बार a plus l और एक बार a k और lambda आपका बहार है उसको बहार करोगे आप k lambda बहार है आपका और एक बार आपने x के place पे रखा a plus l और एक बार रखा आपने x के place पे minus 1 upon a इसको solve करोगे आप electric field net आपकी आएगी equal k lambda bracket में आपके पास 1 upon a minus 1 upon a plus l ओके thank you